Divya Sharma www.myfitnessbeauty.com.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूँ दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि दो walnut यानी कि दो अखरोट हमारी बॉडी की ब्लॉक नसों को कैसे खोल सकते हैं। ये दो अखरोट कौन से होने चाहिए, यानी कि अखरोट किस टाइप का होना चाहिए और इसे लेने का तरीका क्या है। सबसे पहले अखरोट के फायदों की बात करें तो चाहे डायबिटीज हो, चाहे थायराइड, चाहे ज्वाइंट पेन, ये बहुत सी बीमारियों में हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल है। हार्ट प्रॉब्लम में कोलेस्ट्रॉल जिनका बढ़ता है, यानी कि बैड कोलेस्ट्रॉल को घटाने में और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने में, इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने में, माइंड को शार्प करने में, ये बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाने में ये हमारे लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। जिनको नींद कम आती है, स्ट्रेस ज्यादा रहता है, उनके लिए भी walnut बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। प्रेगनेंसी के दौरान walnut जरूर खाना चाहिए, लेकिन रात को भिगो दें और सुबह इसका सेवन करें, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है और गर्म चीजें प्रेगनेंसी टाइम में नहीं लेनी चाहिए, सिर्फ नौवें महीने को छोड़कर। नौवें महीने में गर्म चीज लेते हैं। इसके अलावा walnut का काम होता है वेट को लूज करना। जिसके फेस पर बहुत ज्यादा रिंकल है तो उनके लिए ये एंटी रिंकल का काम करता है। जिन जो लोग बहुत स्ट्रेस, थकान फील करती हैं, जिनकी आंखें, उनको walnut ऑयल अपनी आईलिड पर लगाना चाहिए। जिनकी स्किन बहुत ड्राई रहती है उनको अपनी स्किन पर walnut ऑयल लगाना चाहिए। इसके बहुत सारे फायदे हैं, लेकिन आज हम बात करते हैं कि ये जो walnut है ये किस टाइप का हमने लेना है और इसे लेने का तरीका क्या है कि ब्लॉक नसें खुल जाएं। अगर नॉर्मली आप walnut ले रहे हैं तो आप सर्दियों में इसे वैसे भी ले सकते हैं और गर्मियों में रात को दो walnut भिगा दें और सुबह उसको खा लें। ये तो है नॉर्मल तरीका। अब walnut कैसा होना चाहिए, तो आपको walnut जो लेना है वो पतले शैल का लेना है, जिसको हाथ से हम तोड़ सकें, ऐसा walnut हमें लेना है। इसके अलावा आप बात करते हैं, अब तो थी ये तो बात थी कि walnut कैसा होना चाहिए। अब बात करते हैं कि ब्लॉक नसों को खोलने के लिए walnut का यूज कैसे करना है, खाने का तरीका क्या है। आपको एक चम्मच शहद चाहिए, दो walnut चाहिए और उसका पाउडर बना लें। अगर आप सर्दियों में ले रहे हैं तो आप इसका पाउडर बना लें, अगर आप गर्मियों में ले रहे हैं तो रात को भिगो दें और सुबह इसका दो walnut का पेस्ट तैयार कर लें। इसके बाद आप सर्दियों में पेस्ट और हनी को मिक्स करेंगे, सॉरी गर्मियों में आप walnut के पेस्ट को और हनी को ऐड कर लेंगे और जब सर्दियों में ले रहे हैं तो इसके पाउडर को और वो हनी को ऐड कर लेंगे। इसके बाद मिक्स करने के बाद आप मॉर्निंग में इसे कभी भी गर्म पानी के साथ, गर्म पानी नहीं सॉरी गुनगुने पानी के साथ आपने इसे लेना है। जब आप गुनगुने पानी के साथ ले रहे हैं तो ये हमारी ब्लॉक नसों को खोलने में कारगर होगा, जिनकी भी नसें कमज़ोर हैं, बहुत जल्दी मुड़ जाती हैं बहुत जल्दी, या फिर नसें ब्लॉक हैं, उनके लिए ये फॉर्मूला बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। और इसके जो बेनिफिट्स हैं walnut के, वो तो हमें मिलेंगे ही। Diabetes, thyroid, joint pain, mind sharp, ये तो सब मिलेंगे ही। लेकिन अगर आप इस तरीके से लेते हैं तो ये ब्लॉक नसों को खोलने का काम करता है। बस इतना ध्यान रखें कि गर्मियों के दिनों में आप इसको भिगोकर और सुबह पेस्ट बनाएँ, सर्दियों में आप इसका पाउडर यूज कर सकते हैं। फिर आपको भिगोने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम सिर्फ गर्मियों में इसकी तसीर गर्म होने के कारण ही इसकी तसीर को चेंज कर रहे हैं, गर्म से ठंडी कर रहे हैं, बस इतना सा काम है। इसके बाद ये जो गुनगुने पानी के साथ ले रहे हैं इसको आपको दो अखरोट, एक चम्मच शहद और एक गिलास गुनगुना पानी, ये चीज आपने लेनी है रोजाना। ऐसा लेने से ज्वाइंट पेन भी ठीक होता है, बोन्स भी मजबूत बनती हैं और नर्व सिस्टम भी बेटर होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर आप इसी वीडियो को पंजाबी में सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पंजाबी में भी लिंक दिया गया है, वहां जाकर आप इसे पंजाबी में सुन सकते हैं। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब भी कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इंफॉर्मेशन, उसके अपडेट्स भी आपको मिलते रहें। मिलते हैं एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.